नमस्कार, BKC Guru Classes में आपका स्वागत है आज हम पढ़ेंगे FLN अभ्यास पुस्ति का गणित कक्षा 3 के सब्ताह 17 की गतिविधिया समय समय की बात दिये गए चित्रों में घड़ी में दर्साए समय को लिखिये बताईए इसी का घड़ी में कितना बजा है? 3 बजा है तो यहां लिख देंगे 3 बजा है फिर आगे देखे यहां पर जो समय है यह कितना बजा हुआ इसी का बताईए 9 बजा है यहां पर यह कर दिया हमने 9 अब यह देखे यहां पर तीसरी घड़ी में कितना समय हुआ है? 6 च्छे बजा है तो यहां लिख देंगे च्छे और ये चौंती घड़ी में हम देख रहे हैं कि छोटा और बड़ा दोनों सुईयां कहां पर हैं? बारा पर हैं तो कितने बजे हैं? बारा बजे हैं इस तरह से हमें घड़ी पर टाइम देखना है अब देखिए आगे है दिवस च्छे में जुलाई 2022 का कैलेंडर देखकर निम्न प्रशनों को हल कीजिए हमारे पास कैलेंडर है जुलाई 2022 का पहला प्रशन है जुलाई माह में रविवार के दिनों की संख्या जितने यह जो देखिए रविवार हम नाप लेते हैं एक तो तीन चार पांच तो पांच विवार हैं फिर देखिए जुलाई माहमें कुल दिनों की संख्या जुलाई माहमें यह देखिए सबसे पहली तारीक है एक और सबसे आखरी तारीक है 31 कुल 31 दिन हैं कितने दिन होते हैं 31 दिन होते हैं तो बच्चों हम यहाँ पर एक और बात सीखते हैं कि किस माह में कितने दिन होते हैं तो हमें यहाँ पर ध्यान रखना है अप्रेल, जून, सितमबर और नवंबर ये चार महिने होते हैं हमारे तीस दिन के सेश सभी महिने होते हैं 31 दिन के यह हमें याद रखना है अप्रेल, जून, सितमबर, नवंबर लेकिन इन से कम दिनों का भी एक माह होता है वह होता है फरवरी फरवरी महा होता है साधारन वर्स में 28 दिन का और लीप वर्स याने ऐसा वर्स जो हर चार साल के बाद आता है याने कि सन दो हजार एक लीप वर्स था उसके बाद दो हजार चार एक लीप वर्स था फिर दो हजार आठ एक लीप वर्स था दो हजार बारा एक लीप वर्स था दो हजार सोला एक लीप वर्स था दो हजार बीस एक लीप वर्स था और आने वाला वर्स दो हजार चोबिस एक लीप वर्स होगा तो हमें ध्यान रखना है कि आखरी के दो अंकों में यदि चार का भाग पुरा पुरा जा रहा है तो वह साल लीप वर्स है जैसे 2023 में आखरी में कितना है 23 है 2022 में आखरी में कितना है 22 है जिसमें चार का पुरा भाग नहीं जा रहा है मतलब ये leap verse नहीं है जबकि 24 में 4 का पूरा भाग जा रहा है 20 में जा रहा है 16 में जा रहा है 12 में 8 में 4 में और 00 वाली संख्या है तो वो भी हम मानने करते हैं ऐसी संख्याओं में हमें पता चल जाता है कि यह leap verse है leap verse में फरवरी होती है 29 दिन की साधारण वर्स में 28 दिन की leap verse में 29 दिन की तो देखे हमें पता चल गया कि अप्रेल, जून, सितंबर और नौंबर 30 दिन के हैं बाकी के सेश 6 महिने हमारे 31 दिन के हैं और साथवा महिनाई जो फरवरी को हम ले रहे हैं यह 28 और 29 दिन का होता है साधारण वर्स में 28 दिन और leap वर्स में 29 दिन का होता है इस तरह से कुल 12 महिने होते हैं अगला है अक्टूबर 2022 के केलेंडर को देखकर निम्न प्रशनों के उत्तर दीजी पहला प्रशन है अक्टूबर 2022 माह में कौन से दिन पाच बार आ रहे हैं तो देखिए कौन से दिन पाच बार आ रहे हैं सनी 1245, रवी 12345 और सोम 12345 यहां लिख देंगे सनी, सनीवार, रवी, रविवार और सोम, सोमवार ये दिन पाच बार आ रहे हैं अगला है अक्टूबर 2022 माह में कौन से दिन चार बार आ रहे हैं चार बार आने वाले दिन कौन कौन से हैं मंगल, बुढ़, गुरु, शुक्र एक, तो, तीन, चार बार आ रहे हैं तो यहां लिख देंगे मंगल, बुध, गुरू, सुक्र आगे है जन्वरी महा में आने वाले मुख्यतिवार कौन से हैं जन्वरी महा का कैलेंडर तो यहां नहीं है पर फिर भी हम बता सकते हैं जन्वरी महा में आने वाले मुख्यतिवार कौन कौन से हैं तो देखे बच्चों, सबसे पहला तेवहार है मकर संक्रान्त्री, मकर संक्रान्त्री, यहां आता है चवदा जन्वरी को, फिर है बच्चों, गड़तंत्र दिवाश, गड़तंत्र दिवाश, कवाता इसी का, 26 जन्वरी को, इस तरह से बच्चों, आगे बढ़ते हैं अब, जन्वरी महा में आने वाले रास्ट्री तिवारों के नाम लिखिए, तो रास्ट्री तिवार कौन सा है, जन्वरी महा में आने वाले रास्ट्री तिवार है, गड़तंत्र दिवस कब आता है 26 जनवरी कब आता है आगे बच्चों छटवे दिवस में ही है अक्टूबर 2022 की 20 तारीक को कौन सा दिन है अक्टूबर 2022 हमारे पास कैलेंडर है उसकी 20 तारीक को ये 20 तारीक है और 20 तारीक को गुरुवार है तो यहां लिख देंगे 20 तारीक को कौन सा दिन है गुरु है तो यहां लिख देंगे गुरु आगे वर्तमान माह में कितने सुमवार है वर्तमान माह तो यहां लिख देंगे बच्चों वर्तमान माह चल रहा है अगस्त दोहजार तेईस तो इस माह में तो चार सुमवार हैं हमें यह पता लगाना बहुत आसान है 28 तारिक के बाद जो जो दिन आते हैं बच्चों वे दिन पांच बार आते हैं जो दिन 28 तारिक के बाद आते हैं वो माह में पांच बार आते हैं वर्तमान माह के तीसरे सप्ता के गुरुवार को कौन सी तारीख है वर्तमान माह है अगस्त दोहजार तेज़ तीसरा सप्ता यानि की पंदरा तारीख से लेकर 21 तारीख तक तो वर्तमान माह के तीसरे गुरुवार को 17 तारीख थी फिर आया इस्कूल प्रारम होने के समय को घड़ी में सुईयों द्वारा दर्साईए तो बच्चों आपको एक घड़ी यहां पर बनाना है और आपका इस्कूल कितने बज़े प्रारम होता है उस समय को उस घड़ी पर बना देना है आगे है घड़ी में मिनट की सुई एक बार पुरा घूमने पर कितने घंटे होंगे एक बार पुरा चक्कर यदि मिनट की सुई लगाती है तो एक घंटा होता है तो वच्चों अब हम आगे बढ़ते हैं दिये गए घड़ी के चित्र में अभी कितना समय हुआ है तो ये छोटी सुई 6 के आगे है और बड़ी सुई 3 पर है तो 6 बचकर 15 मिनट 6 बचकर 15 मिनट का समय यहां हुआ है आपका विद्याले आने का समय क्या है तो आपके हर बच्चेयों का हो सकता है विद्याले का समय अलग-अलग भी हो सकता है इसलिए यहाँ पर आप आपके विद्याले आने का समय लिख देंगे बच्चों तो आज की है कलास हमारी यहीं समाप्त होती है धन्यवाद